शिक्षक साथियों नमस्कार, मेरे चैनल EDUCATOR JI में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। इस वीडियो में बात करेंगे SSA मद मई माह वेतन भुगतान हेतु जिलावार आवंटन की, साथ ही बात करेंगे GOB मद वेतन भुगतान कितने माह का होगा और कब तक होगा, क्योंकि विभिन्न जिलों से विभिन्न प्रकार की सूचनाएं प्राप्त हो रही हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, यदि चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक भी कर दें। सर्वप्रथम बात करते हैं SSA मद मई माह वेतन भुगतान हेतु जिलावार आवंटन की। तो पूर्व के वीडियो में बताया गया था कि कल ही शाम तक सभी जिलों में मई माह वेतन भुगतान के लिए जिलावार आवंटन जारी कर दिया जाएगा, किंतु ऐसा नहीं हुआ। कारण यह बताया जा रहा है कि कल परियोजना में संबंधित अधिकारी महोदय नहीं थे और विभाग की लापरवाही भी सर्वविदित है। एक दिन के काम को संपन्न करने में चार दिन भी लग जाता है। तो इस वीडियो में आपको समय नहीं बताया जाएगा, बस इतना बताना है कि संबंधित अधिकारी महोदय जब परियोजना में आएंगे और उनका मन करेगा तो हस्ताक्षर कर जिलों को जिलावार आवंटन कर देंगे, मात्र उनके लिए एक घंटे का कार्य ही होगा। तो देखना यही है कि जिलावार आवंटन कब तक होता है। अब बात कर लेते हैं GOB मद मार्च, अप्रैल, मई माह का संबंधित शिक्षकों के वेतन भुगतान की। तो भोजपुर जिले से न्यूज है कि मार्च, अप्रैल तथा मई तीन माह का बिल सोमवार को जमा हो जाएगा। आशा है कि बुधवार से बृहस्पतिवार तक बिल कोषागार में चला जाएगा, अर्थात अगले सप्ताहांत तक इस जिले में तीन माह की राशि GOB मद में शिक्षकों के खाते में चली जाएगी। वहीं पश्चिम चंपारण से न्यूज है कि मार्च तथा अप्रैल माह का वेतन भुगतान सोमवार से मंगलवार तक दो माह का हो जाएगा। वहीं मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया समेत कुछ और जिलों में आज वेतन विपत्र जमा होने वाला है। अन्य सभी जिलों में GOB मद में वेतन भुगतान करने की प्रक्रिया प्रारंभ है। अगले सप्ताह में दो अथवा तीन माह का वेतन भुगतान बहुत सारे जिलों में शिक्षकों के खाते में पहुंचना प्रारंभ हो जाएगा। तो इस वीडियो में अभी इतना ही अपडेट है, आगे जो भी अपडेट होगा आपको बताया जाएगा। धन्यवाद।